तारीख थी इकतीस जुलाई 2023, दिन था सोमवार का। हुआ क्या, धार्मिक यात्रा के दौरान दो गुट आपस में भिड़ गए। नतीजा क्या निकला, हिंसा फैल गई, बीस लोग घायल हो गए और bajarangdal से जुड़े युवक अभिषेक को गोली लग गई। गोली लगने से अभिषेक की मौत हो गई, जिस पर हरियाणा के मुख्यमंत्री manoharlalkhattar का बयान आया। उन्होंने कहा कि घटना दुर्भाग्यपूर्ण है, मैं सभी लोगों से प्रदेश में शांति बनाए रखने की अपील करता हूं। दोषी लोगों को किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। वहीं हरियाणा के गृह मंत्री anilvij ने कहा कि जिस स्तर की ये हिंसा हुई है उसे अचानक हिंसा नहीं कह सकते। जहां तक मुझे पता है नूंह में दोनों समुदाय लंबे समय से प्यार से रहते हुए आए हैं। ये तो किसी ने जहर घोला है, किसी ने इंजीनियरिंग की है, किसी ने मास्टरमाइंड किया है। वहीं हिंसा फैलने के बाद सोमवार को देर रात gurugram की मस्जिद में आग लगा दी गई और इस हमले में मस्जिद के immam Mohammad साद की मौत हो गई। मुख्यमंत्री manoharlalkhattar ने पुनः बयान जारी किया, कहा कि सुनियोजित और षड्यंत्रपूर्ण तरीके से नूंह में सामाजिक यात्रा को भंग करने की कोशिश की गई और पुलिस को भी निशाना बनाया गया, जो बड़ी साजिश की तरफ इशारा करता है। केंद्र और प्रदेश सरकार की ओर से भेजे गए सुरक्षा बल फिलहाल वहां तैनात हैं और स्थिति पर नियंत्रण पा लिया गया है। खबर आई कि हिंसा को भड़काने में मोनू मानेसर का हाथ है, जिस पर हरियाणा के गृह मंत्री anilvij ने कहा कि मोनू मानेसर को का मैंने भी वीडियो सुना है, वो कहीं भी दंगे करने के लिए लोगों से नहीं कह रहा था, वो लोगों से यात्रा में शामिल होने के लिए कह रहा था। मोनू मानेसर के ऊपर राजस्थान में केस दर्ज है, हरियाणा में भी केस दर्ज है, हमें भी उसे पकड़ना है, मगर इसे दंगा भड़काने का आधार नहीं कहा जा सकता। वहीं उप मुख्यमंत्री dushyantchautala ने यात्रा के आयोजकों ने पूरा ब्यौरा नहीं दिया, इस बात को कहते हुए शांति बनाए रखने की अपील की है। वहीं cm manoharlalkhattar ने मामले की जानकारी देते हुए बताया कि अब तक छह लोगों की जान चली गई है और अब तक लगभग एक सौ सोलह लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है, जिन पर उचित कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि हरियाणा में अभी भी बुलडोजर चलाया जा रहा है।